Welcome friends to thenewcamera dot com channel. और आज हम बात करने वाले हैं ई एफ एम माउंट के बारे में। ई एफ एम माउंट से रिलेटेड एक वीडियो मैंने पहले भी करी थी और हम ये डिस्कस कर रहे हैं, पिछले वीडियो में डिस्कस करा था, अभी भी डिस्कस कर रहे हैं कि ई एफ एम माउंट का फ्यूचर क्या होगा, क्योंकि हमें ये अब ऑलमोस्ट कंफर्मेशन है, कई सारी रूमर मिल ने भी ये पब्लिश करा है कि आर एफ माउंट का A P S C mirrorless system camera under development है। कैनन के रिप्रेजेंटेटिव भी ने भी ये कहा है कि अगर मार्केट की डिमांड हुई तो हम जरूर एक A P S C sensor based R F mount camera market में उतारेंगे। बट उसके बाद जो ई एफ एम माउंट है, जो A P S C mirrorless कैमरे की अभी एग्जिस्टिंग माउंट है, उसका क्या होगा, तो चलिए हम उसके बारे में डिस्कस करते हैं। बट बिफोर that, अगर आप नए हो do consider subscribing to our channel, और वीडियो अच्छा लगे मेरे दोस्त तो लाइक करना मत भूल जाना। तो यहाँ पर जो ई एफ एम माउंट है, मैं बता दूं आपको, इसकी ट्रांसफॉर्मेशन की बातें चल रही हैं। और ट्रांसफॉर्मेशन किस तरह की कि ये इंटायर जो सीरीज़ है ई एफ एम माउंट से रिलेटेड जितने भी लेंसेज हैं या कैमरा, ये सारे व्लॉगर सेंट्रिक हो जाएंगे इन नियर फ्यूचर। आपने रिसेंट पेटेंट्स ज़रूर देखी होगी, मैंने पब्लिश भी करी थी अपनी वेबसाइट में और इस यूट्यूब चैनल में भी। आप देखोगे काफ़ी यूनिक डिज़ाइंस पे कैनन इस वक्त काम कर रहा है। और यहाँ पर जो सबसे नोटिसेबल बात है, ये जो यूनिक डिज़ाइंस है, इसमें जो माउंट यूज़ हो रही है, आप देखोगे कि एक E F M mount use हो रही है। इसका साफ मतलब है कि ई एफ एम माउंट अभी इतना जल्दी ऑब्सोलेट नहीं होने वाला है, इसके ऊपर अभी भी रिसर्च एंड डेवलपमेंट चल रही है और कहीं ना कहीं इसकी ट्रांसफॉर्मेशन की तैयारी चल रही है। और आने वाले समय में जितने भी ई एफ एम माउंट के कैमरे होंगे वो व्लॉगर सेंटर्ड कैमरे होंगे, यानी कि जो इंटायर सीरीज़ रहेगी थोड़ी व्लॉगर फ्रेंडली या एंट्री लेवल यूज़र्स फ्रेंडली रहने वाली है। और जो आर एफ माउंट की A P S C mirrorless camera है वो प्रोफेशनल फोटोग्राफर्स के लिए डिज़ाइन रहेगी। कहीं ना कहीं आपकी बजट थोड़ी ज़्यादा है, आपको एक high end A P S C shooting machine चाहिए, तब आप आर एफ माउंट की A P S C mirrorless camera में इन्वेस्ट करो। अदरवाइज़ आप एक Vlogging के लिए आपको एक कैमरा चाहिए, व्लॉगर्स फ्रेंडली कैमरा चाहिए, उसके लिए जो इंटायर ई एफ एम माउंट की सीरीज़ है वो डेडिकेटेड रहेगी। तो as per the current situation जो हमें दिख रहा है कि कैनन की रिसर्च एंड डेवलपमेंट टीम जिस तरफ काम कर रही है और जो इंटायर अभी रूमर्स आ रहे हैं कि अभी एक और ई एफ एम माउंट का कैमरा आ सकता है ट्वेंटी ट्वेंटी वन में, बट एक बिल्कुल ही वो नए डिज़ाइन का रहेगा और कहीं ना कहीं व्लॉगर सेंटर्ड कैमरा रहेगा, व्लॉगर्स के लिए बना रहेगा। तो ये देखना बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है कि जो आने वाला ई एफ एम माउंट का कैमरा है उसमें क्या क्या नए फीचर्स आते हैं और क्या ये जो इंटायर सीरीज़ है इसकी ट्रांसफॉर्मेशन है वो कितनी जल्दी होगी और हमें आर एफ माउंट का A P S C mirrorless camera आप कब देखने को मिलेगा।
और इन सारी चीज़ों के बीच में एक बहुत अच्छी बात उभर के सामने आई है कि यहाँ पर ई एफ एम माउंट की जो सीरीज़ है इसकी बंद होने की जो बातें चल रही थी इंटरनेट पे, पिछले साल कई सारे पॉपुलर र्यूमर मिल्स ने, वेबसाइट्स ने डाला था कि अब ई एफ एम माउंट का कोई फ्यूचर नहीं है क्योंकि Canon R F mount A P S C mirrorless कैमरे की तरफ रुख कर रहा है, उस पर अब एक विराम लग चुका है, एक फुल स्टॉप लग चुका है। So let's hope for the best. और इससे रिलेटेड अब कोई भी इंफॉर्मेशन आती है तो ज़रूर मैं इस चैनल पर शेयर करूंगा। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। और आपके क्या विचार हैं, थॉट्स हैं, सजेशन है, आप हमें ज़रूर बताएं कमेंट सेक्शन में। और आपके कुछ क्वेश्चंस हैं तो वो आप पूछ सकते हो hashtag ask the new camera dot com के साथ। नए हो अभी तक इस वीडियो से जुड़े हुए हो तो सब्सक्राइब कर लो हमारे चैनल को, और वीडियो अच्छा लगा हो आपको तो लाइक करना मत भूल जाना। Thanks again very much for watching this video.